Hello everyone, good evening you all. सबसे पहले मैं रिज़ल्ट के लिए बोल देती हूँ कि जब भी रिज़ल्ट आएगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ओके, नेक्स्ट इज़ यहाँ पर डेट है एट फैब, तो जो इस डेट के बाद जो uh, मतलब रिवाइज्ड फ़ीस स्ट्रक्चर आया है पीटीयू की तरफ से, वो मैं आपको शो कर देती हूँ यहाँ पर। तो रिवाइज्ड में सबसे पहले एग्जामिनेशन फ़ीस है वो पंद्रह सौ रहेगी पर सैम। कुछ कुछ चेंजेस होंगे आई थिंक इसमें कुछ ना भी हो तो आप देख लेना यहाँ पर ना। एग्जामिनेशन फ़ीस अंडर ग्रेजुएट के लिए पंद्रह सौ पर सैम और पीजी कोर्सेज के लिए टू थाउजेंड पर सैम, ओके, पर फॉर पीजी कोर्सेज के लिए, ओके। और जो एग्जामिनेशन फ़ीस है जो कि गोल्डन चांस या फिर स्पेशली सिमिलर आई थिंक पहले भी इनकी फिफ्टीन थाउजेंड थी पर सब्जेक्ट। री इवेल्युएशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जो from the declaration of result notification उसके बाद जो री इवेल्युएशन फ़ीस है वो विद इन ट्वेंटी डेज दो हज़ार रहेगी, उसके बाद within thirty six three thousand, then four thousand, then five thousand, okay. Then जो चैलेंज करते हैं समटाइम स्टूडेंट्स, अगर वो बोलते हैं कि हमारा हमारे जो पेपर हैं वो अच्छे से चेक नहीं किए, तो आप चैलेंज करते हो तो उस केस में आपकी फ़ीस फाइव थाउजेंड है प्लस थाउजेंड आपकी प्रोसेसिंग फ़ी रहेगी, राइट, वो रहेगी बाय स्टूडेंट। एंड जो फाइव थाउजेंड एक्स्ट्रा रहेगा वो बाय कॉलेज भी ऐड होता है इसमें, तो टोटल आपका टेन थाउजेंड बन जाता है। ओरिजिनल डिग्री के लिए अगर इसके लिए कोई फ़ीस नहीं लगेगी। डुप्लीकेट अगर आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो थाउजेंड पर डॉक्यूमेंट। प्रोविजनल अगर आपको चाहिए आफ्टर कंप्लीशन ऑफ कोर्स वो थाउजेंड पर डॉक्यूमेंट। ऑफिशियल जो ट्रांसक्रिप्ट रहेगी आपकी वो fifteen hundred for each set, okay. जो पोस्टल कम चार्जेस है वो आगे मेंशनड है। वेरिफिकेशन करवाना है तो थाउजेंड पर डॉक्यूमेंट। बोनाफाइड और या backlog certificate five hundred. Then attestation है five hundred, all right. Then correction करवानी है तो फिर थाउजेंड पर डॉक्यूमेंट। कुछ भी करेक्शन अगर आपको करवानी है वो भी जस्ट तीन मंथ के तक कोई फ़ीस नहीं है और उसके बाद आपकी फ़ीस रहेगी, ओके। जो डिटेल्ड मार्कशीट में अगर करेक्शन करवानी है सेम जो है मतलब थ्री मंथ्स के रिगार्डिंग वो सेम रहेगा और थाउजेंड पर डॉक्यूमेंट DMC. इशुएंस वाला है कुछ तो फिर आपका रहेगा five hundred in last semester. कोई भी डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करवा मतलब यू करवा से मतलब इशुएंस करवाना है, राइट। और जो confidential result per subject thousand, medium of instruction certification fee five hundred, okay. और ये कुछ यहाँ पर है जैसे आपके आंसर शीट की फ़ोटो कॉपी अगर आपने आपको चाहिए तो थाउजेंड है। प्रोसेसिंग फ़ी रहेगी आपकी टेन थाउजेंड, जो कि अगर लास्ट थ्योरी सब्जेक्ट में जो कि केस अंडर फोर्टी परसेंट स्कीम उस केस में आपके टेन थाउजेंड रुपीज़ लगेंगे। अटेस्टेड कॉपी ऑफ सिलेबस है वो उसकी फ़ीस रहेगी आपकी हंड्रेड पर सैम। अपर लोअर केस की जो प्रोसेसिंग फ़ी है वो टेन थाउजेंड। इवेल्युएटेड फ़ी अगर आपको प्रोवाइड करवानी है, इवेल्युएटेड फ़ी जो आंसर शीट की या फिर आपके जो थ्योरी पेपर रहे हैं तो उसके लिए थाउजेंड पर आंसर शीट रहेगी। ऑल राइट, जो प्रोसेसिंग फ़ी है, राइट, जो आपने ऊपर भी देखा था वो यहाँ पर है कि पंजाब वालों की लगेगी हंड्रेड और आउटसाइड पंजाब टू हंड्रेड।
अब तत्काल में अगर कोई इमीडिएट डॉक्यूमेंट चाहिए तो उनके थाउजेंड रुपीज़ फ़ीस रहेगी और वो आपको with in seven working hour मिल जाएंगे document. Okay, this is all about revised examination और all fees also. Okay, thank you so much.